नमस्कार मेरा नाम है संजय कुमार और आप देखना सुरू कर चुके हैं दाइजडी नूज़ दानापूर से एक बड़ी खबर सुबा जब हमने आपको दिखाई थी कि नौ लोगों की मौत हो गई पीपा पुल पे जब जीब सवार होकर जा रहा था उसी बक्त रेलिंग तोड जीब जो है वो गंगा नदी में जागिर गया जसके बाद अस्थानिय लोगों की मदद से कुछ लोगों को निकाला गया जसके बाद नौ लोगों की मौत की खबर आई उसके बाद मुखमंतिन इंदीश कुमार ने बड़ा एक्शन लिया है और लोगों के लिए दुख विक्त करते हुए 4-4 लाख रुपए की घोशना कर दी है मिर्तकों के लिए परिवारों को इस वक्त सम्वेंदा विक्त किया है और लोगों को कहा गया है कि तुरंत यानी ततकाल मुखमंतिन इंदीश कुमार ने उनके परिजनों को 4-4 लाख रुपए की घोशना कर दी है आला अधिकारियों को घोशना करते हुए मुखमंतिन इंदीश कुमार ने आदेश दिया है कि जल्द से जल्द उनके परिवारों को 4-4 लाख रुपए दे दिया जाए जिसके बाद 6 लोग जो है वो छपरा के बताये जा रहे है और 3 लोग घोशपूर के बताये जा रहे है जिसमें 9 लोगों की मौत की ये खबर के बाद पुश्टी हो गई है और मुखमंतिन इंदीश कुमार ने बड़ी घोशना कर दी है लोगों के लिए 4-4 लाख रुपए त्रुंत यानि ततकाल देने की घोशना की है पूरी अपडेट हम आप इस खबर पर बने हुए है और पूरी खबर आप तक कहुँचाते रहेंगे तब तक के लिए आप बने रहे देश्टीनियूस के साथ और देखते रहे देश्टीन